एक बार फिर भूकंप के झटकों से धरती कांप उठी। newzealand में आज सुबह भूकंप के काफी तेज झटके महसूस किए गए हैं। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार ये भूकंप आज सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट पर महसूस किया गया है। आपको बता दें कि भूकंप के झटके newzealand के कर्माडेक आइलैंड के करीब महसूस किए गए हैं। वहीं रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता सात दशमलव दो मापी गई, जो कि काफी ज्यादा है। हालांकि अभी तक इस भूकंप के झटकों से किसी भी तरह के नुकसान होने की कोई खबर सामने नहीं आई है। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक इस भूकंप का केंद्र जमीन के नीचे दस किलोमीटर की गहराई में था। इस भूकंप के बाद newzealand में सुनामी का कोई खतरा नहीं है। सिविल डिफेंस ने कहा है कि मौजूदा जानकारी के आधार पर प्रारंभिक आकलन ये है कि भूकंप से सुनामी आने की संभावना नहीं है, क्योंकि आमतौर पर यही होता है कि समुद्र के पास जब कोई भूकंप आता है या किसी आइलैंड पर जब कोई भूकंप आता है तो आमतौर पर उसके साथ सुनामी भी आती है, लेकिन गनीमत है कि newzealand में ऐसा नहीं है। आपको बता दें कि भूकंप से अभी तक किसी भी तरह के नुकसान की कोई सूचना नहीं आई है और बताया जा रहा है कि सुनामी आने की भी कोई सूचना नहीं है, क्योंकि कभी-कभी भूकंप के बाद आई सुनामी भूकंप से ज्यादा खतरनाक साबित हो सकती है।